बेहतरीन स्वाद वाला mutton का सालन, जो कि आज मैं आप लोगों के साथ इसकी receipe शेयर करने जा रही हूँ, जो होता है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। बहुत ही कम टाइम पे ये receipe आप आसानी से घर पर ही बना सकते हैं, तो देरी किस बात की, चलिए फिर इस receipe को बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है पैन, तो पैन में डाल दिया एक बड़ा चम्मच धनिया, उसी के साथ आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच शाह जीरा डाला है। पांच सूखी तीखी वाली लाल मिर्च हमने ऐड किया, एक चक्री फूल ले लिया है। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक बड़ा काला इलायची, दस से बारह लौंग डाल देते हैं और उसी के साथ चार हरी इलायची छोटी वाली, पंद्रह से सोलह यहाँ पर हमने काली मिर्च ले ली है और उसी के साथ मैंने एक चम्मच खसखस, जिसे पोस्ता दाना या फिर पपी सीड कहा जाता है, दालचीनी का टुकड़ा ले लेंगे और बस इन सभी मसालों को ड्राई रोस्ट कर लेना है लो फ्लेम पे। इस तरीके से ड्राई रोस्ट करेंगे ना, बहुत अच्छी सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है। और जब हम इस तरीके से रोस्ट करके मसाले को पीस करके बनाएंगे ना, तो इसका जो ग्रेवी का जो सालन का स्वाद होता है ना, और भी ज़्यादा दुगुना हो जाता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमने इसे अच्छे से रोस्ट कर लिया है। मिक्सर जार में डाल करके ठंडा होने के बाद इसमें हम डालेंगे लहसुन की कलियाँ, पंद्रह से सोलह मैंने लहसुन की कलियाँ ली है, दो इंच अदरक का टुकड़ा और पानी डाल करके इसका एकदम फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए हमने मसाले को पीस लिया है और इसे रखते हैं साइड में। चलते हैं cooking के प्रोसेस पे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक प्रेशर कुकर और कुकर में डालेंगे सरसों का तेल। यहाँ पर सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद हम इसमें दो तेज पत्ता डाल रहे हैं और उसी के साथ यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज के प्याज को पतले स्लाइस में कट करके लिया है। और बस इन सभी को लगातार चम्मच चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें अच्छे से पका लेना है और इसे तब तक पकाना है जब तक कि प्याज का अच्छा सा कलर चेंज ना हो जाए, प्याज बहुत अच्छे से ना पक जाए। जब हम प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर होने तक पकाते हैं ना, तो जो ग्रेवी का कलर आता है ना, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब आता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, प्याज को हमें अच्छे से पका लेना है और थोड़े ही टाइम में आप देख सकते हैं प्याज बहुत अच्छे से पक गई है, हल्की सुनहरी कलर आ गई है, इतना ही हमें चाहिए। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमने प्याज को जो है फ्राई कर लिया, अच्छे से पका लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे mutton, जो कि हमने यहाँ पर एक किलो mutton लिया है, जिसे हमने अच्छे से धो करके पानी इसका सारा कुछ हटा करके लिया है। और बस इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और गैस का फ्लेम मैंने अभी हाई रखा है, एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे अच्छे से चम्मच चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। जब mutton अच्छे से गर्म हो जाएंगे ना, फिर हम इन्हें लो करेंगे। फिर जब लो करेंगे तो mutton में से पानी रिलीज़ होगा। फिर जब अपने ही पानी में mutton पकेगा तो इससे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने गैस का फ्लेम हाई ही रखा है और हाई फ्लेम पे कंटिन्यू मैं इधर चम्मच चला रही हूँ। एक से दो मिनट तक अच्छे से चम्मच चलाने के बाद गैस का फ्लेम मैं यहाँ पर लो कर दूँगी।
फ्रेंड्स, mutton की receipe आप लोगों ने तो बहुत बार बनाई होंगी और बहुत बार खाई होंगी। मैंने भी आपसे हर बार अनेक प्रकार की receipe, अलग-अलग तरह की receipe शेयर की है mutton की, पर ये receipe एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि होती ही इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि आपको मैं क्या ही बताऊँ। जब आप इस receipe को बनाकर खाएंगे ना तभी आपको समझ में आएगा, और जब जिसे भी खिलाएंगे ना, जब भी बना करके आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा। तो फ्रेंड्स, एक बार इस receipe को ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में आप लोगों को ये receipe बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और यहाँ पर हमने अच्छे से लो फ्लेम करके फिर से भून लिया है और आप देख सकते हैं तले से हल्की हल्की पानी यहाँ पर रिलीज़ होनी शुरू हो चुकी है, क्योंकि mutton में अपना पानी होता है और जब ये इसकी पानी निकलेगी और वो अपने पानी में पकेगी ना, और भी अच्छा स्वाद आएगा। उसी के साथ स्वाद के अनुसार मैंने ऐड किया नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और बस इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जो घर में रेगुलर मसाला हम यूज़ करते हैं ना, उन्हीं मसाले को हमने ऐड किया है, कोई भी एक्स्ट्रा मसाला या कुछ भी ऐड नहीं किया है। बस इन सभी को चम्मच चलाते रहना है। और हमने अभी तक सिर्फ प्याज और सूखे मसाले ऐड किए हैं mutton के साथ साथ। आपने ध्यान दिया होगा अभी तक हमने कुछ भी ऐड नहीं किया, जो कि हमने इसके लिए मसाला स्पेशल वाला तैयार करके पीस करके रखा है ना, वो हमें बाद में ऐड करना है। मतलब इन सभी के अच्छे से पहले भुनाई कर लेनी है, इसका सारा पानी अच्छे से रिलीज़ हो जाए, mutton अच्छे से यहाँ पर थर्टी टू फोर्टी परसेंट तक कुक हो जाए, उसके बाद हमें वो मसाला ऐड करना है। तो इसमें क्या होती है ना, इसमें थोड़ी बहुत जो स्मेल रहती है ना, वो भी पूरी तरीके से चली जाती है, बिल्कुल भी आपको आ, मतलब अलग टाइप की स्मेल नहीं आएगी। और बहुत ही खुशबूदार ये इसकी जो सालन बनती है ना, बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार बनती है, क्योंकि हमने साबुत मसाले को बहुत अच्छे से पीसा है, वो भी ड्राई रोस्ट करके, इसी वजह से इसका जो स्वाद है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। जो हमने मसाला पीसा था ना, वो मैंने ऐड किया, जार में थोड़ा पानी डाल करके उसे भी डाल दिया और बस इसे हमें अच्छे से मीडियम टू लो फ्लेम पे वापस से चम्मच चलाते हुए मिक्स करते हुए फिर से इसकी भुनाई करनी है, ताकि जो मसालों का फ्लेवर है mutton के हर एक पीसेस पे बहुत अच्छे से समा जाए। तो हमने इसे तो अच्छे से लो फ्लेम पे मिक्स कर दिया है और इसे ऐसे ही पकने दिया है थोड़ी देर के लिए, सात से आठ मिनट के लिए। और आप देख सकते हैं यहाँ से mutton जो है ना सिकुड़नी स्टार्ट हो गई है, मतलब इसका जो पानी है वो ऑलमोस्ट रिलीज़ हो चुका है। अब हमें इसमें ऐड करना है आलू। तो यहाँ पर मैंने चार कच्चे आलू लिए हैं छील करके, और उसी के साथ मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर भी लिया है, आ, मोटे टुकड़ों में काटा है क्योंकि वो आलू के साथ साथ टमाटर, अभी mutton भी पकना बाकी है, तो सभी जो चीज़ें हमने ऐड की हैं वो अच्छे से पक जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमें आलू को डालने के बाद, टमाटर डालने के बाद अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेना है। अगर आपको दही डालना है तो इस टाइम पे आप दही ऐड कर सकते हैं। और बस इन सभी को मैंने मिक्स किया और इसे लो फ्लेम पे ऐसे ही पाँच मिनट तक पकने दिया। और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है दोस्तों अभी से कि मैं आपको क्या बताऊँ, पूरे घर भर में ना इसकी खुशबू फैल गई है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और बस हमें अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें डाल देना है पानी और इसे अच्छे से हमें पकाना है। तो हमने ग्रेवी के अनुसार पानी यहाँ पर डाला है, आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऊपर से बस मैंने डाला है इस पर गरम मसाला।
और बस इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और भी कोई एक्स्ट्रा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमने जो इसके लिए स्पेशल खुशबूदार मसाला तैयार किया था ना, उसी से इतनी अच्छी खुशबू आती है और इतना अच्छा इसका सालन बनता है ना, बहुत अच्छा लगता है। तो बस इसे हमने लिड लगा के करीबन तीन से चार विसिल आने तक मीडियम टू लो फ्लेम पे पका लेंगे। और जैसे इसकी विसिल आई थी, तीन विसिल के बाद मैंने गैस बंद कर दिया था। दस मिनट मैंने रेस्ट पे रखा, प्रेशर रिलीज़ हुआ और जब मैंने इसकी लिड हटाई तो बहुत ही अच्छी यहाँ पर मटन सालन बन करके तैयार हुई थी। तो बस मैंने ऊपर से डाल दिया इस पर हरा धनिया और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। आप इसे राइस या फिर प्लेन रोटी या फिर जीरा राइस, पुलाव, तंदूरी रोटी किसी के साथ भी खाएंगे ना, सबके साथ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगेगी। आप इसकी रोगन देख सकते हैं, आप इसकी सालन देख सकते हैं। वाह, ये देखिए सालन, इसकी जो ग्रेवी बनी ना बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनी है। बहुत ही खुशबू तो आ ही रही है, साथ ही साथ खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसके साथ जो हमने आलू ऐड किया है ना, वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, क्योंकि आलू जब हम mutton के साथ साथ ऐड करते हैं ना तो पूरे mutton का जो फ्लेवर है ना आलू पे बहुत अच्छे से समा जाता है। बस ऊपर से हमने यहाँ पर सर्विंग कर ली है, ग्रेवी वगैरह आलू वगैरह सब mutton की पीसेस डाल के। तो फ्रेंड्स, आपको आज की ये receipe पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज की ये receipe कैसी लगी। और इसी तरह की नई नई receipe देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए रोज़ इसी तरह की एक नई receipe लेकर आते हैं। मिलते हैं नए receipe के साथ। Bye bye and thank you.